नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, क्या आपको पता है कि hatho ke tote udna या हाथ के तोते उड़ना मुहावरे का अर्थ और इस मुहावरे का वाक्य में प्रयोग किस तरह से किया जा सकता है? अगर आपको इसके बारे में जानकारी नहीं है तो अपने कान जरा खोल लें, क्योंकि हम इस वीडियो में आपको समझाने वाले हैं कि hatho ke tote udna मुहावरे का अर्थ क्या होता है और इस मुहावरे का वाक्य में प्रयोग किस तरह से किया जा सकता है। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो जरा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि hatho ke tote udna मुहावरे का अर्थ क्या होता है। तो दोस्तों, hatho ke tote udna मुहावरे का अर्थ होता है आश्चर्यचकित रह जाना। एक बार फिर से बता देते हैं कि hatho ke tote udna मुहावरे का अर्थ होता है आश्चर्यचकित रह जाना, और जहां पर आश्चर्यचकित रह जाने की बात होगी वहीं पर इस मुहावरे का वाक्य में प्रयोग किया जा सकता है। आइए दोस्तों जान लेते हैं कि hatho ke tote udna मुहावरे को किस तरह से समझाया जा सकता है। दोस्तों, तोता एक ऐसा पक्षी होता है जिसका रंग हरे पेड़ पौधों के समान होता है और दिखने में बहुत ही सुंदर होती है। जब इस तरह के बहुत से तोते अचानक किसी पेड़ पर से उड़ते हैं तो उनके उड़ने की आवाज बहुत अधिक होती है, जिसके कारण से नीचे खड़ा व्यक्ति चौंक जाता है, यानी वह व्यक्ति सोचने लगता है कि आखिर क्या हो गया। इस तरह से चौंक जाने को ही आश्चर्यचकित रह जाना कहा जाता है। इस कारण से जब कभी किसी कारण से कोई व्यक्ति आश्चर्यचकित हो जाता है तब इसे hatho ke tote udna कहा जाता है। दोस्तों, एक बार फिर से बता देते हैं कि hatho ke tote udna मुहावरे का अर्थ होता है आश्चर्यचकित रह जाना, और जहां पर आश्चर्यचकित रह जाने की बात होगी वहीं पर इस मुहावरे का वाक्य में प्रयोग किया जा सकता है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि hatho ke tote udna मुहावरे के वाक्य में प्रयोग किस तरह से किया जा सकता है। रास्ते में पड़े रुपयों से भरे बैग को देखकर रामू के हाथ के तोते उड़ गए। नेक्स्ट वाक्य में प्रयोग है, हनुमान जी को पर्वत लाते देखकर सभी के हाथों के तोते उड़ गए। नेक्स्ट वाक्य में प्रयोग है, जब अचानक चोर को पुलिस ने पकड़ लिया तो चोर के हाथ के तोते उड़ गए। नेक्स्ट वाक्य में प्रयोग है, महेश के मरने की खबर सुनकर मेरे तो हाथों के तोते उड़ गए। नेक्स्ट वाक्य में प्रयोग है, पिताजी के मुंह से प्रेम की बात सुनकर मेरे हाथों के तोते उड़ गए। नेक्स्ट वाक्य में प्रयोग है, मेरा बेटा कुछ ऐसा काम करेगा जिसके कारण से तुम्हारे हाथ के तोते उड़ते देर नहीं लगेगी। नेक्स्ट वाक्य में प्रयोग है, लालची किशन के हाथों से पैसे दान करते देखकर मेरे तो हाथों के तोते उड़ गए। तो इस तरह से दोस्तों hatho ke tote udna मुहावरे का वाक्य में प्रयोग किया जा सकता है।
दोस्तों, एक बार फिर से बता देते हैं कि hatho ke tote udna muhavare का अर्थ होता है आश्चर्यचकित रह जाना, और जहां पर आश्चर्यचकित रह जाने की बात होती है वहीं पर इस मुहावरे का वाक्य में प्रयोग किया जा सकता है। दोस्तों, इस तरह से हमने इस वीडियो में hatho ke tote udna muhavare के अर्थ और इस मुहावरे के वाक्य में प्रयोग के बारे में अच्छी तरह से जानकारी हासिल कर ली है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें।